हलो फ्रेंड्स मैं मेगा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विन मेगा बातक पर देखिए मैं आपको हिंदी रचना के नाम से जो पुरानी बुक है वो कर पा रही हूँ नवीन हिंदी वियाकरण रचना के नाम से जो पुक पहले चला करती थी देखिए बहुत ही इंपोर्टेंट बुक है वो उसमें से कई सारे questions बहुत सारे इवन सिर्फ माति में शिक्षा बोर्ड द्वारा बनाये हुए पेपर्स में ही नहीं बलकि दूसरे कई पेपर्स में भी देखे गए हैं तो मैं आपको वो बुक कंप्लीट करवाऊंगी बाकी रचना प्रबोध में अगर कोई अडिशनल दिया हुआ होगा तो वो भी हम यहाँ पर कंप्लीट करेंगे इस तरीके से हम दोनों बुक को कवर करते हुए प्रिप्रेशन करेंगे तो देखे मैं आपको समास पड़ा रही थी और समास का एक पार्ट मैं कंप्लीट करवा चुकी थी दूसरा पार्ट मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ आप प्लीज अभी मेरे वीडियो को शेयर कर दीजिए इसको लाइक कर दीजिए दोस्तों से भी शेयर करिए मेरा जो चैनल है उसे सब्सक्राइब कीजिए उसका जो बैल आइकन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको नया नौटिफिकेशन मिल सके क्योंकि मैं रेगिलर यहाँ पर वीडियो अप्लोड कर रही हूँ रेगिलर प्रिप्रेशन करवा रही हूँ और जो 2 सितंबर जो हम पूरी कोशिश करेंगे कि उसे कवर कर लें तो आप प्लीज मेरे साथ जुड़े रहिए और मेरा जो वीडियो है उनको अपने दोस्तों तक जो प्रिप्रेशन कर रहे हैं उन तक भी पहुंचाईए तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं देखिए यह पार्ट नंबर 2 है मैं गरूरा के वीडियो के साके लांगी तो आपको यह सप्रेकcker समा समा और 2 ब्रकार कर वा स्वाँगी इसके अलावा हमने अव्य-भाव समास, दवंद समास, बहुभ्या समास यह सब वीडियो में देख लिया है तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं द्विगु समास , द्विग तो पुर्वपद संख्या वाचक हो Nope प्रयक्त संख्यावाचक नियुक्त कराती सोनियर्थ का नहीं जैसा कि बहुब्रीय समास में देखा जाता है, देखें, द्वीगु समास जो है उसमें जो प्र्यक्त संक्या हिए किसी समू का बोत कराई सी, जैसे एक एक ज्ञाम्पल की लिदे चतुर गुच यह वो यह दोनों में चलते हैं यह जो शब्द वहुब्रिय समास में बी चलता है जब्के द्विग शमास में भी चलता है चतुर देखते ही हमारे दिमाग में तुए दिगु समास है लेकिन चतुर भुज जो है वो किसको कहा जाता है विष्णु को भी कहा जाता है तो अगर बाक्या की रूप में वो देखता है तो उनको यह अर्थ निकाल करके देखना पड़ेगा कि इसका अर्थ क्या निकल रहा है उसी तरीके से हम डिसाइट करेंगे तो अर्थ में संख्या को ज्यादा हाइलाइट कर रहा है जैसे चतुर भुज है चतुर भुज अगर हम कॉमन ले तो यानि कि जिसमें चार भुजाएं हो यानि कि चार भुजाओं का समु बता रहा हो अगर वो शब्द इस तरह का अर्थ निकल रहा हो तो वो दिगु समास के कre बनी कान देख के दूर अधर चाट बहुझार को चैनका समय भी चार हानinea निग फ्रत्वेन चाहर है गालेट होगी पुम हाईलाइट को ऀसके एक को दिसके जाने हैं त्वाईएल दो राहमें का यानि के दो राहां मुझा है यानि के दो दो पक्षी नहुं का समूद्ध। दो पक्षियों का समूद्ध, दो यह बहोल है नहीं के दो नहीं मुझदं श्वरे की जो दो नहीं Yes के, संपादक के दिया हुआ ह Burns तरिबुज तरिबुज तीन हैं जिसकी भुजाएं देखिए अर्थ तबनिकलता है अगर तीन लोगों का समूह जैसा निकले तो वह दवन्द समास हो जायगा और यादे तो लोग श्री-शिव के बारे में अर्थ निगल करें श्री-शिव की तरब गारा हो तो वह क्या हो जायगा बहु ब्रीत समास हो जायगा इसी तरीकेसे देखिए serie अंकलंत रहे भुवंत रहे चौमासा या चतुरमास चतुरभुज देखे चतुरभुज मैंने भी बहुत अच्छी तरीके से आपको एक्स्प्लेइन किया था कि चतुरभुज के भी दो अर्थ निकलते हैं लेकिन हमें अर्थ निकाल करके देखना होगा या तो question paper में जो है वाक्य के रूप में ये शब्द प्रयुक्त किया जाएगा और underline करके शब्द का अर्थ आप से पूछा जाएगा और फिर ये पूछा जाएगा कि ये कौन सा समास है तो पूरा जो वाक्य है उसके भाव से शब्द का क्या भाव निकल रहा है किसको indicate कर रहा है वो हमको identify कर करना होगा और उसके according को समास जो है वो निकालना पड़ेगा ऐसे ही पंचामरत पंचपात्र पंचवटी शटबूच देखे सब में संख्या आ रही है सब्ताह सत्साई सब्तिशती सब्त्रिशी अश्ट सिद्धी नवरत्न नवरात्रा दशक शतक शताब्दी आदी तो दे कि अगर यह संख्यां के शमू को बता रहा है तो फिर इसमें जाएगा दोन्द शमास में और यदि दे शक्या हों खनाताहि प्रेख हो रहा है जैसे कि चतरहुज बнибудь कर्मदहर समास हम देख लेते हैं कर्मधर्य समास में एक पत्थ विशेष्ण होता है और दूसरा विशेष्य होता है के मत्र शेष्यक सर्व期 मतले में अबन होता है इसमें ऑख्वनिया तो फूर्प τι होता है तो देखे पुर्ष उत्तम पुर्षों में उत्तम यानि कि जो है उत्तम जो है वो तो विशेशता है और पुरुष जो है वो क्या है विशेश्य इसमें विशेशन विशेश्य का संबन्द आएगा नील कमल नीला है जो कमल महापुरुष महान है जो पुरुष घंशाम घंज अब देखिए पीटांबर जो शब्द है वो विष्णु के यह प्रयुक्त होता है पीटस साथनका कि अन्छल जो इसका है इसलिए उन्हें पीटांबर भी कह जाता है पीताम पर जो शब्द है वो बहुब्रिय समास में भी प्रयुक्त होता है मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि जो भी शब्द होगा वो एक वाक्य में दिया हुआ हो अगर और वाक्य के तरू जो भी उसका अर्थ निकलेगा अब देखिए पीत है अंबर जिसका यदि विशेशन विशेश्य जैसा संबंध निकलके सामने आ रहा है तो वो तो क्या हो जाएगा कर्मधारी समास हो जाएगा और यदि इसका जो अर्थ है वो किसी तीसरे अर्थ में प्रयुक्त हो रहा है जैसे कि विश्नु के अर्थ में प्रयुक्त हो रहा है तो फिर वो बहुब्रिय समास हो जाएगा इसी तरीके से मरशी, नराधं, अधमरा, आधा है जो मरा, रखतांबर, रख्त के रख्त का जो अंबर है कुमती, कुपुत्र, दुशकर्म इसमें विशेशन, विशेश्य का संपन्द होगा यानि के एक तो विशेश्य होगा और दूसरा विशेशन लगा हुआ होगा इसी तरीके से चरम सीमा, महारशी, नराधर्म, अधमरा, रक्तामबर, कुमती, कुपुत्र देखे, कुमती जो है ये शब्द अभ्याई भाव को भी बता रहा है कि अभ्याई भाव में कुपुत्र लेकिन विशेशन विशेश्य का संबन नहीं निकल रहा है अभ्याई भाव में तो क्या होगा उस पूरे शब्द को अभ्याई कर देता है उसे अभ्याई भाव समास कहते हैं जबकि यहां पर क्या होगा कुपुत्र यानि कि वो पुत्र जो की कुट्सित पुत्र है जो की यानि कि नकारात्मक्ता लिये हुवे जो पुत्र होगा यानि कि विशेश और विशेश का संबन्द निकल रहा होगा आपको बहुत ध्यान से इनको सॉल्ट करना पड़ेगा समास कोई easy नहीं है आपको समास का विख्रय करके देखना पड़ेगा शब्द को अच्छी तरीके से identify करना होगा और यदि वहां बाक्य आजाता है वाक्य के अंतर शब्द प्रयूक्त करके देते हैं और अंडर्लाइन करके देते हैं कि शब्द पताईए कौन सा समास है तो आ सब्सक्राइब करना पड़ेगा इसी तरीके से देखें शुभागमन नीलोधपल म्रगनयन चंद्रमुक राजश्री नरसिंग मुखचंद्र वचनाम्रत भवसागर चरनकमल प्रोधागनी चरनवंद विद्यादन देखें इन शब्दों का बार बार देखें यह जो शब्द इसके स्टड़ी कर रहे हैं इसके अलावा में हिद्नी रशना प्रबोध में भी एक बार चेक कर लूँगी के इन से अलग और शब्द दिया हो तो मैं आपको उनके भी जितने भी शब्द हैं वो सारे शब्द करवा दूँगी पर मैं पहले एक बार चेक कर लूँगी बुक है उसके अंदर कुछ अभ्यास प्रश्न दिये गए हैं अभ्यास प्रश्न हम एक बार देख लेते हैं कि हमने क्या किया है और यह इनको सॉल्फ करना यह बहुत ज़री है क्योंकि सीधा कई बार इनी को उठाकर के क्वेश्चन पेपर में डाल दिया जाता है तो भाव समास हाँ बिल्कुल होता है बाउब्रिय समास यह भी होता है द्वंद समास यह भी होता है अभिकारी जो है वो समास नहीं है जबके प्रयोग के आधार पर एक शब्द है विकारी और अभिकारी दो प्रकार के जो शब्द होते हैं और अभिकारी शब्द में अभ्या पहले ध्यान रखनी होगी कि पहला पत जो है वो प्रधान होता है इसमें और जो शब्द है वो अव्य होगा अव्य मतलब जो कि लिंग वचन कारक काल आदी के अनुसार नहीं बदलता है तो देखिए राजपुत्र क्या वो राजपुत्र है राजपुत्र तो क्या हो गया र समद्ध है तो ये भी क्यों हो गया कर्मधार्य समास हो गया हाथ वह अव्याई भाव समास है । नामनिन वर्लस के चौर्टन हाथ में हाथ है किसानורה और बास में का अर्थ हमलो में के इसका निकल रहा है अर्थ तो जो पद हो गया वो अव्य भाव में ग आएगा यहां पर हातों हाथ जो है लंबो अदर तो आपको पता है कि लंबा है उदर जिसका ये भी किसको है बहुद्रिय समास है यानि कि श्री गणेश को ये शब्द है वो समर्भित होता है तो हमने इसको देख लिया है हम कर्ता ने कर्म को करंड से से और से में भी कहोन सा अर्थ सेद्वार या निशे जो शब्द है उस शब्द कर्ड मिल गया हमको इसका भार अगे पद से चुच ऐहां पर भी से निकल रहा है Läकिन से क्या है कर्थक करने के अर्थ में निकल रहा है करताने कर्ण को करण से संप्रदान के लिए अपादान से प्रथक यानि कि यह जो है वह अपादान तत्पुरुष है क्योंकि से प्रथक करने है पंचाम्रत क्योंकि इसमें एक संख्या रही है तो तुलसी से क्रज्जों है वह इसका अंसर हो जाएगा है कि इसका अंसर हो गाकर अब देखे पाँचवा है दशानन में कौन सा समास है अब दशानन दश है आनध जिसके और ये किसी विशिष्ट अर्थ में प्रयुक्त हो रहा है तो ये बहु प्रिया समास के अंतर कर चला जाएगा क्योंकि देखिए दशानन द्विगू नहीं हो सकता हाला कि इसमें संख्या दे रखी है लेकिन ये एक विशिष्ट अर्थ में प्रयुक्त होता है रामण के अर्थ में ऱतुरुष, अभ्य भावा या कर्मधारि देखें अब ये जो प्रश्न है पीतामबर जो है वो विश्णू के लिए भी प्रयोक्त होता है और यह किसी सम then का संबंद भी बताता है कित पीद है आंबड जिसका और साचलल Priva है तो विशेशन विशे का 40 यह संबंद पितांबर विशष्ट कपड़ा है इसलिए जो इसका आंसफर हो जाए गोई भाषlaughter आगर यह श्री विश्णू के रूप में प्रयुकत होता है तो भी विशिष्ट रख में जाता क्योंकि एक विशिष्ट कपड़ा है फिकतामवर तो यह विशिष रख में फरयूकत हो रहा है 7 नमर का जो question है Q BT Mu t Welim किस समस में विशेष्ण विशेष्य या उठ्मा उठ्मे का संबंद होता है हमने बहुत बार पढ़ा है कि कर्मधारे समस क्यों होता है तो जो इसका answer हो जाएगा क कर्मधारे समस तो देखे लास्ट question है इसमें रास्ट क्वेस्जन है धुन्द समास किसमे नहीं है, धुन्द में आपको पता है कि धुन्द के अंदरकत क्या होता है, दो पदो होते हैं, दोनों पद ही ब्रधान होते हैं, और जब उनका विग्रय कैया चाता है, तो और या या विप्र California निकलती है, तो इसमें देख लेतर धर्म धर्म या धर्म यहां तो यह भी इसका डुंद्र समाज करता है घर घर Cat जो है वह उसमें घर में और नहीं होता गर का मतलब है प्रत्य घर को समाज का उधारण तो फ़स्फ है रुपिया और पैसा में और निकल रहा है तो यह भी है यानि कर जो है वह घर-घर जो उदारन है वह घर-घर जो शब्द है वह अव्याई भाव को है इसलिए इसका जो आंसर है बुखः हो जाएगा अभ्यभाव समास हो जाएगा घरगर शब तो देखे यहीं पर हमारे जो समास का जो टॉपिक है वो अप्लेट होता है इसके बाद हम नेक्स टॉपिक में लेकर कि आएंगी आपके लिए इसके बाद हम या तो संदी देख ले होगी और नवीन हिंदी व्याकरण व्रचना जो बुक है वो में आपको इसमें कम्प्लीट करवा रही हूँ आप मेरे साथ वीडियो से जुड़े रही है आपको बहुत बेनेफिट मिलेगा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में